ओके तो दोस्तों, कुछ कीवर्ड्स ऐसे होते हैं जो हम गूगल पे सर्च नहीं कर सकते। आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों, आजकल जैसे कुछ भी हमें सर्च करना होता है तो हम गूगल पर जाके उस पर सीधा सर्च करके देखते हैं, इसके बारे में जानकारी लेते हैं। लेकिन दोस्तों, हम ये नहीं जानते कि गूगल पे क्या सर्च करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, क्योंकि हम सोचते हैं गूगल की जानकारी मतलब 100% सही। इसलिए आज मैं आपको इस वीडियो में ये बताने वाला हूँ कि कौन से कीवर्ड्स ऐसे होते हैं जो आप गूगल पे बिल्कुल सर्च ना करें ताकि आप किसी मुसीबत में ना फंसें। तो इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी देखने को मिलेगी, जिससे आपको ये पता लगेगा कि गूगल पे ऐसे कौन से कीवर्ड्स हैं जो आपको सर्च बिल्कुल नहीं करने चाहिए और बहुत सी चीज़ें गूगल पे ऐसी होती हैं जो सौ परसेंट सही नहीं होती हैं। दोस्तों, ये जानकारी हर किसी को होनी चाहिए, तो वीडियो को पूरा देखें और वीडियो को शेयर भी कर दें ताकि और भी आपके कोई फ्रेंड है तो वो भी समझ जाएं कि गूगल पे ऐसे कौन से कीवर्ड्स हैं जो गूगल पे सर्च नहीं करने चाहिए। सबसे पहले दोस्तों आता है बम बनाने का प्रोसेस। दोस्तों, ये कीवर्ड्स आप गूगल पे कभी सर्च ना करें। जैसे ही आप इससे जुड़ी हुई कोई भी जानकारी गूगल पे सर्च करते हैं या बम बनाने की कोई भी डिटेल आप गूगल पे लिखते हैं, आप, आप कोई भी जानकारी उससे रिलेटेड गूगल से लेते हैं, तो जैसे ही आप गूगल पे बम बनाने का कोई भी कीवर्ड सर्च करते हैं वो सीधा सुरक्षा एजेंसियों के पास वो कीवर्ड चला जाता है और आपका आईपी एड्रेस भी आप लैपटॉप से कर रहे हो या अपने फ़ोन से कर रहे हो तो उसका सीधा आईपी एड्रेस सुरक्षा एजेंसियों के पास चला जाता है, जिससे आप मुसीबत में फंस सकते हैं और सुरक्षा एजेंसियां आपके ऊपर कार्रवाई भी कर सकती हैं। तो दोस्तों, ये कीवर्ड्स बिल्कुल सर्च ना करें। बॉम्ब बनाने से रिलेटेड कोई भी कीवर्ड आप गूगल पे बिल्कुल सर्च ना करें, इससे आप मुसीबत में फंस सकते हैं। दूसरा है दोस्तों कस्टमर केयर नंबर। हम दोस्तों कोई भी चीज़ जैसे यूज़ करते हैं, अपना फ़ोन, अपना लैपटॉप या कोई भी अदर कोई भी चीज़, तो हम जैसे कुछ में कोई दिक्कत होती है तो हम सीधा कस्टमर केयर को कॉल करते हैं। तो दोस्तों कई बार हमारे पास होता है कस्टमर केयर का नंबर होता है, कई बार नहीं होता है। तो हम जैसे ही हमारे पास कोई नंबर नहीं होता है तो हम सीधा गूगल पे जाके सर्च करते हैं वाला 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 उस कंपनी का नाम और सीधा कस्टमर केयर नंबर। लेकिन दोस्तों कई बार ऐसा होता है वो कस्टमर केयर सही नहीं होता है, क्योंकि कई बार दोस्तों हैकर्स उस कंपनी के नाम से फेक नंबर गूगल पर अपलोड कर देते हैं, जिसको हम सीधा अपने मोबाइल पे लेके उस पर कॉल कर देते हैं। हमें लगता है वो एक ऑफिशियली वेबसाइट है, वहाँ पर से हम कस्टमर केयर नंबर ले रहे हैं और सीधा कस्टमर केयर पर जा रहा है। लेकिन दोस्तों ये गलत है, ऐसा नहीं होता है। हैकर्स बहुत चालाक होते हैं, वो नकली नंबर अपलोड कर देते हैं। उससे दिक्कत दोस्तों ये होती है, जैसे ही उनके पास आपका नंबर पहुँचता है वो आपको कॉल करके आपके साथ साइबर क्राइम कर सकते हैं, जैसे कि सिम स्वाइप भी करना, ये सब भी साइबर क्राइम के अंदर आता है। सिम स्वाइप करना क्या होता है ये अगर आपको डिटेल में जानना है मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। अगर मैं आपको थोड़ी सी बताऊं तो सिम स्वाइप करना ये होता है कि आपके नंबर की सिम को किसी दूसरे नंबर की सिम पे स्वाइप करना, आपका नंबर अब उस डिटेल पे पूरा आने लग जाएगा। मतलब आप हैकर्स आपका नंबर यूज़ कर सकता है, आपका ओटीपी यूज़ कर सकता है या किसी को कॉल भी कर सकता है। तो इसलिए दोस्तों कस्टमर केयर का नंबर ऑफिशियली साइट से ही ढूंढें, या फिर आपने कोई प्रोडक्ट्स खरीदा है तो उसके बॉक्स पे या फिर उस प्रोडक्ट पे ही कस्टमर केयर नंबर लिखा होगा। गूगल पर सर्च करने पे कई बार ऐसा नहीं होता है कि आपको 100% कोई कस्टमर केयर नंबर मिल जाए। अगला है दोस्तों मोबाइल ऐप्स और सॉफ्टवेयर। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हम गूगल पर सर्च करके हम कोई भी मोबाइल ऐप या कोई भी मोबाइल सॉफ्टवेयर हम वहीं से डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। उससे दोस्तों हम फिशिंग में या फिर फर्जी ऐप डाउनलोड करने के जोखिम में फंस जाते हैं, जो हमारे डिवाइस को काफ़ी नुकसान कर सकता है। दोस्तों कभी भी आपको ऑफिशियली ऐप डाउनलोड करना है तो आप गूगल प्ले स्टोर से ही उसको डाउनलोड करें। वहीं अगर आपको कोई सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है तो आप उसकी आधिकारिक ऑफिशियली वेबसाइट पे जाके ही डाउनलोड करें। अगर आप फेक अकाउंट से या फिर किसी गैर कानूनी ऐसी किसी वेबसाइट से डाउनलोड कर लेंगे तो आपके मोबाइल को भी दिक्कत है, आपका जो अकाउंट है, क्योंकि आप ज़्यादातर लोग अपने मोबाइल में ही सारा अपना डेटा रखते हैं बैंक अकाउंट से रिलेटेड। तो इसलिए दोस्तों फर्जी ऐप्स और फर्जी सॉफ्टवेयर से बिल्कुल बचे रहें, आपके लिए ही बेटर रहेगा। अगला है दोस्तों अपनी प्राइवेट Gmail एड्रेस कभी भी कभी भी गूगल पे सर्च ना करें। इससे दोस्तों क्या होता है, आपकी जो निजी ईमेल एड्रेस है वो लीक हो सकती है, हैकर्स के पास जा सकती है, जिससे आपकी कोई निजी जानकारी है तो हैकर्स के पास सीधा चली जाएगी। तो दोस्तों इससे बचने के लिए सीधी सीधी तरकीब एक यही है कि आप समय समय पर अपने Gmail एड्रेस का पासवर्ड बदलते रहें और वहीं दोस्तों गूगल पे अपना प्राइवेट Gmail एड्रेस कभी सर्च ना करें। तो आखिरी है दवाइयाँ। दोस्तों दवाइयाँ मैंने इस लिस्ट में डाल दिया ताकि आप कभी कई बार गूगल पर सर्च करके अपनी तबीयत जानकारी ले लेते हैं। जैसे कि मुझे पेट में दर्द है तो मैं गूगल पर सर्च करके जानकारी ले लेता हूँ, हाँ भाई पेट में दर्द है तो मैं कौन सी दवाई लूँ, गूगल पर सर्च करा, भला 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 वो वाली दवाई मैंने केमिस्ट से जाके ले ली। लेकिन दोस्तों ये गलत है। आप जब भी कोई बीमारी हो तो आप गूगल पर सर्च करके उसके लक्षण जान के उससे ये ना देख ले कि मेरे को ये बीमारी है, सीधा आप डॉक्टर के पास ही जाएं। गूगल पे कभी भी इस तरीके की चीज़ सर्च ना करें कि हाँ मेरे को ये ये लक्षण है, मेरे को क्या बीमारी हो सकती है या ऐसा कुछ भी और। तो दोस्तों इससे बचने के लिए सीधी सीधी जानकारी है, थोड़े पैसे लगाएं, सीधा डॉक्टर के पास जाएं ताकि आप बिल्कुल स्वस्थ रहें और सुखी रहें। दोस्तों मेरे सब्सक्राइबर हैं तो बिल्कुल ठीक रहने चाहिए, और अगर मेरे सब्सक्राइबर नहीं हैं तो भी बिल्कुल ठीक रहने चाहिए। दोस्तों बस आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, और दोस्तों हैकर्स से बच के रहें ताकि आपकी निजी जानकारी आपके पास ही रहे। दोस्तों बस आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दे दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मैं डेली आपके लिए ऐसी और वीडियो लाता रहता हूं ताकि आपके लिए रोज़ एक नई नई टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियो आती रहे। आज दोस्तों थोड़ी अलग वीडियो थी तो दोस्तों मुझे माफ़ करें। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।